इंडिया गठबंधन सही मायनों में कहीं था ही नहीं। ये मीडिया का क्रिएशन था और मीडिया के क्रिएशन को मीडिया कितना लंबा चला पाए मीडिया की कुशलता पर है। मैं पूरे देश की जनता को बताना चाहता हूं, कहीं पर गठबंधन नहीं हुआ था। इंडिया गठबंधन के दो सदस्य केरल में आमने सामने चुनाव लड़ रहे हैं। इंडिया गठबंधन के तीन सदस्य बंगाल में आमने सामने चुनाव लड़ रहे हैं। कहाँ गठबंधन है? महाराष्ट्र में, तो वो तो इंडी गठबंधन बनने के पहले ही बना हुआ था। कहाँ गठबंधन है? उड़ीसा में है नहीं, हिमाचल में संभव नहीं, पंजाब में अभी अभी शायद हुआ है, बाकी कोई जगह पे गठबंधन कहीं बना ही नहीं है। और गठबंधन तब टिकते हैं जब इसका मुख्य ध्रुव होता है वो किसी सिद्धांतों के आधार पर चलने वाली पार्टी हो। इंडी गठबंधन और कुछ नहीं है, सात सत्ता लोलुप परिवारवादी पार्टियों का एक गठबंधन है जिनके नेता अपने बेटे, बेटी, भतीजे और दामाद को मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनाने निकले हैं। किसी को भारत की चिंता नहीं है। मैं आज आपके कार्यक्रम के माध्यम से देश की जनता को बताना चाहता हूं, सबसे पहले कांग्रेस पार्टी, सोनिया जी के जीवन का एकमात्र लक्ष्य है कि शायद 21वीं बार राहुल गांधी सफलता से राजनीति में लॉन्च हो जाए और प्रधानमंत्री बनाने का वो प्रयास कर रही है। 20 बार फेल हो चुकी, 21वीं बार। उद्धव ठाकरे जी का लक्ष्य ये रहे है कि बेटा उनका मुख्यमंत्री बन जाए। स्टालिन साहब का भी लक्ष्य है कि इनका बेटा मुख्यमंत्री जाए। ममता बनर्जी जी अपने भतीजे को बनाना चाहती है, लालू जी बेटे को बनाना चाहते। इसमें गठबंधन कहाँ है भाई? ये बेटे, बेटी, दामाद और भतीजों को सत्ता पर बिठाने के कार्यक्रम से, स्वार्थी कार्यक्रम से एक साथ आए हुए परिवारवादी पार्टियों का जमावड़ा है, उसको बिखरना ही, ये संतरे की तरह बिखर जाएंगे। मेरी बात याद रखना, जैसे ही छिलका निकल जाता है, 2024 के परिणामों का छिलका निकलते ही ये पूरा संतरा बिखर जाना है, एक एक पड़ी इसकी अलग हो जानी है।